Hello everyone, welcome to Classes with Poonam. Today we'll do 8th chapter from class 9 supplementary English book Moments. The name of this chapter is A House is Not a Home. So chapter को स्टार्ट करने से पहले हम जो है इसके टाइटल को डिस्कस करते हैं। टाइटल क्या कह रहा है कि a house is not a home, एक मकान जो है वो घर नहीं होता है। ये तो बात सही है। मकान मतलब वो बिल्डिंग जो कि मटेरियल से बनी हुई है, और होम घर क्या होता है जहाँ पर हम जो है अपनी फैमिली के साथ रहते हैं, एक दूसरे की केयर करते हैं, एक दूसरे को लव करते हैं। सो, एक मकान जो है कभी घर नहीं हो सकता है। सपोज आपने जो है एक बिल्डिंग बनाई और उसको जो है किराए पे दे दिया तो वो आपका मकान होगा, वो घर नहीं होगा। और वैसे ही सेम बिल्डिंग आपने बनाई और वहाँ पर आप जो है अपनी फैमिली के साथ रह रहे हैं, एक दूसरे से प्यार करते हैं, एक दूसरे की केयर करते हैं, बड़े और छोटों की रिस्पेक्ट करते हैं, तो वो जो प्लेस होगा वो आपका घर होगा। तो एक मकान कभी भी घर नहीं हो सकता है। राइटर हमें यही बताना चाह रहे हैं और इसी फैक्ट को हम चैप्टर में डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे एक टीनेजर्स की प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस को। एक जब बच्चा टीन एज में एंटर करता है तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स, बहुत सारे चैलेंजेस उसके सामने आते हैं। सबसे बड़ा जो उसका प्रॉब्लम और चैलेंज उसके सामने आता है that is the changes in his physique, मतलब उसकी बॉडी में जो चेंजेस होते हैं। और बॉडी में चेंजेस होने की वजह से बच्चों के जो है मूड स्विंग्स होते हैं और इसकी वजह से वो अपने एनवायरनमेंट के आसपास, आसपास के एनवायरनमेंट में एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। सो, वही सारी चैलेंजेस और प्रॉब्लम्स को हम जो है इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। और इसके साथ एक और फैक्ट डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से राइटर ऑथर जो है अपनी इन प्रॉब्लम्स को ओवरकम करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इन सब फैक्ट्स को डिस्कस करना। My first year of high school felt awkward. My यहाँ पर जो है राइटर के लिए यूज़ किया गया है। तो राइटर क्या कहते हैं कि मेरे हाई स्कूल का जो फर्स्ट ईयर था वो बहुत ही ज़्यादा awkward, awkward means uneasy, difficult था। क्यों डिफिकल्ट था? देखिए जब भी हम किसी नए एनवायरनमेंट में जाते हैं, चाहे वो बड़ा है छोटा है, सबके लिए एडजस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पर तो राइटर जो है क्या था, एक टीनेजर था, जहाँ एडजस्ट करने में और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इसीलिए राइटर कहते हैं कि मेरे हाई स्कूल का जो फर्स्ट ईयर था वो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट था। After leaving junior high school at the head of my class, with all the seniority the upper grade levels could afford me, it felt strange starting over as a freshman. The school was twice as big as my old school, and to make the matters worse, my closest friends were sent to a different high school. So यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि उन्हें किन किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा। सबसे पहले तो जूनियर स्कूल छोड़ने के बाद जहाँ पर वो अपनी क्लास के हेड थे, वो सारी की सारी सीनियरिटी जो उन्हें जूनियर स्कूल में मिली हुई थी, वो सारी सीनियरिटी वो अपने नए स्कूल में भी अफोर्ड करते थे, मीन्स उन्हें मिलनी चाहिए थी, लेकिन नहीं मिली। और वो जो है एक फ्रेशमैन की तरह स्टार्ट करते हैं, मीन्स ऐसा पर्सन जिसको कोई नहीं जानता, जिसे कुछ नहीं आता है, तो एक फ्रेश स्टूडेंट की तरह वो स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़।
दूसरी चीज़, उनका जो स्कूल था वो पुराने स्कूल से बहुत दो गुना बड़ा था, जहाँ पर वो जो है एडजस्ट नहीं हो पा रहे थे। एक और चीज़ जिसने जो है मैटर को पूरी तरह से वर्स कर दिया वो ये था कि राइटर के जितने भी क्लोजेस्ट फ्रेंड थे वो दूसरे हाई स्कूल में चले गए थे, सेम हाई स्कूल में कोई नहीं था। तो ये टू थ्री फैक्टर्स जो हैं राइटर को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे थे। पहला, नए एनवायरनमेंट में जाना, जहाँ पर बड़े या छोटे कोई भी हो उन्हें एडजस्ट करना मुश्किल हो जाता है। दूसरा, पुराने स्कूल में तो वो हेड थे और नए स्कूल में उन्हें कोई जानता तक नहीं था, ये चीज़ भी जो है उनके माइंड में बार बार आ रही थी। तीसरा जो है सबसे बड़ा फैक्टर क्या था कि उनका कोई भी क्लोजेस्ट फ्रेंड सेम स्कूल में नहीं था, सब दूसरे स्कूल में थे। अगर उनका एक आध क्लोजेस्ट फ्रेंड वहाँ पर होता तो वो चीज़ों को डिस्कस कर सकते थे, सो चीज़ें इतनी मुश्किल नहीं होती। बट यहाँ तो उनका कोई फ्रेंड भी नहीं था और इसीलिए राइटर जो है स्कूल में बिल्कुल आइसोलेटेड, बिल्कुल अकेला फील कर रहे थे। I missed my old teachers so much that I would go back and visit them. Writer हमें कहते हैं कि वो मैं जो है अपने पुराने टीचर्स को बहुत ज़्यादा मिस करता था और उनसे मिलने के लिए पुराने स्कूल जाया करता था। They would encourage me to get involve in the school activities so that I could meet new people. वो मुझे एंकरेज करते थे कि मुझे जो है स्कूल की नई नए स्कूल की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होना चाहिए ताकि मैं जो है नए नए लोगों से मिल सकूँ, वहाँ पर जान पहचान बना सकूँ, वहाँ पर जो है नए फ्रेंड्स बना सकूँ। They told me that in the time I would adjust and probably end up loving my new school more than I had my old one. उन्होंने मुझे बताया कि टाइम के साथ मैं वहाँ पर एडजस्ट हो जाऊँगा और प्रोबेबली इतना एडजस्ट हो जाऊँगा, अपने नए स्कूल से इतना ज़्यादा लव करने लग जाऊँगा कि मैं अपने पुराने स्कूल के बारे में भूल ही जाऊँगा। They made me promise that when that happened I would still come by and visit them from time to time. और इस बात को बोलते हुए उन्होंने मुझसे प्रॉमिस लिया कि जब ऐसा हो, यानी कि नए स्कूल में एडजस्ट हो जाओ, नए स्कूल में तुम्हारे फ्रेंड्स बन जाए, नया स्कूल तुम्हें अच्छा लगने लग जाए, तो जब ऐसा हो तो तुम्हें पुराने स्कूल को नहीं भूलना है, तुम्हें फिर भी जो है टाइम टू टाइम पुराने स्कूल आना है और उनसे टीचर्स से मिलना है। I understand the psychology in what they were saying, but I took some comfort in it nonetheless. तो राइटर कह, कहते हैं I understand the psychology of the teacher, यानी कि उसके टीचर्स उसको कह रहे थे ना कि एक टाइम ऐसा आएगा कि तुम जो है अपने पुराने स्कूल को तो पूरी तरह भूल जाओगे, नए स्कूल से बहुत ज़्यादा प्यार करने लग जाओगे। तो राइटर कहते हैं मैं इस साइकोलॉजी को समझ सकता था कि वो क्या कह रहे हैं, किस कंडीशन में, किस मेंटल स्टेटा में वो कह रहे हैं, लेकिन फिर भी राइटर कह, कहते हैं इसके बावजूद, nonetheless means in spite of, इसके बावजूद उनकी ये बातें जो हैं राइटर को क्या करती थी, कुछ कंफर्ट देती थी। मीन्स उसकी जो चीज़ें थी, जो सिचुएशंस थी जहाँ पर वो एडजस्ट नहीं हो पा रहा था, तो थोड़ा सा कंफर्ट टीचर्स की बातें सुनकर उसको मिलता था। One Sunday afternoon, long, long after I had started high school, I was sitting at home at our dining room table doing homework. एक संडे आफ्टरनून, क्यों जब तक उन्हें जो है अपना हाई स्कूल स्टार्ट किए हुए ज़्यादा लंबा टाइम भी नहीं हुआ था, वो अपने डाइनिंग रूम के टेबल पर बैठे हुए अपना होमवर्क कर रहे थे। It was a cold and windy fall day.
And we had a fire going in our fireplace. ये जो है बहुत ही कोल्ड और विंडी डे था और उनकी फायर प्लेस पे फायर यानी कि आग जला रखी थी कोल्ड को दूर करने के लिए। As usual my red tabby cat was laying on the top of my papers. और एज यूजुअल यानी कि हमेशा की तरह मेरी जो रेड टेबी, टेबी का मीनिंग होता है हैविंग पैचेस, तो उस राइटर के पास एक रेड कैट थी जिसकी जो पूरी स्किन पर जो है स्ट्रिप्स और पैचेस बने हुए थे। तो राइटर क्या कहते हैं, हमेशा की तरह मेरी रेड टैबी कैट जो है मेरे पेपर्स के ऊपर लेटी हुई थी, परिंग लाउडली, पर मतलब म्याऊं म्याऊं करना, तो वो जो है लाउडली जोर जोर से म्याऊं म्याऊं कर रही थी। और occasionally swatting at my pen for entertainment sake. और स्वेटिंग का मीनिंग होता है टू मतलब टू हिट समथिंग, ठीक है। और ओकेजनली कभी कभी जो है वो अपने एंटरटेनमेंट के लिए जो है मुझे पेन से हिट भी कर रही थी। She was never far from me. I had rescued her when she was a kitten and somehow she knew that I was the only responsible for giving her the good life. वो मुझसे कभी दूर नहीं गई। मैंने उसको उस टाइम पर रेस्क्यू, रेस्क्यू मीन्स सेव किया था जिस टाइम पर वो एक किटन थी, और शायद कहीं ना कहीं वो जानती थी कि मैं ही एक ऐसा अकेला पर्सन हूँ जो उसकी इस गुड लाइफ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और इसीलिए राइटर की कैट जो है उससे कभी भी दूर नहीं जाती थी। My mother kept stoking the fire to keep the house nice and warm. मेरी मदर जो है कॉन्टीन्यूसली फायर में जो है कोयला डाल रही थी घर को नाइस और वार्म रखने के लिए। Suddenly I smelled something strange and then I noticed it smoke pouring in through the seams of the ceiling. और सडनली राइटर जो है कुछ स्ट्रेंज स्मेल को नोटिस करते हैं, मीन्स कुछ अजीब सी स्मेल उन्हें आई, और फिर उन्होंने देखा कि जो धुआँ था वो पूरी तरह से छत तक लिपटे लगी हुई थी, मीन्स छत तक फैल गया था। The smoke began to fill the room so quickly that we could barely see. और धुआं जो है इतनी जल्दी कमरे में फैला कि हम जो है बड़ी मुश्किल से देख पा रहे थे। Groping our way to the front door, we all ran out into the front yard. और अपना रास्ता जो है फ्रंट डोर की तरफ बनाते हुए हम सामने के बरामदे की तरफ भागे। By the time we made our way outside, the whole roof was engulfed into flames and it was spreading quickly. और जिस टाइम तक हम लोग बाहर निकले, पूरा का पूरा जो छत थी, कमरे की जो पूरी की पूरी छत थी, वो आग की लिपटों में लिपटी हुई थी और ये बहुत जल्दी फैल रही थी। मीन्स वो जो फायर प्लेस में उन्होंने आग लगा रखी थी ना, वो आग कहीं ना कहीं से होते हुए छत तक गई और इसी वजह से जो है राइटर ने धुआँ वहाँ पर स्मेल किया और वो छत तक होते हुए इतनी जल्दी फैली कि वो जो है पूरी छत को उसने जला दिया। I ran to the neighbours to call the fire department. When I watched my mother ran back into the house. मैं जो है नेबर्स की तरफ दौड़ा फायर डिपार्टमेंट को कॉल करने के लिए और तभी मैंने नोटिस किया कि मेरी मदर जो है घर की तरफ वापस भाग रही थी। My mother then ran out of the house carrying a small metal box full of important documents. और फिर मेरी मदर जो है घर से बाहर आई और उनके हाथ में जो है एक मेटल बॉक्स था जो कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट से भरा हुआ था। She drop the case on the lawn and in a crazed state ran back into the house. उसने जो है उस मेटल बॉक्स को जो है लॉन में गिराया और फिर दोबारा से एक क्रेज्ड मतलब पागलपन की स्टेट में फिर से घर के अंदर भाग गई। I knew what she was after. मैं जानता था कि वो क्या लेने गई है। मीन्स दोबारा से घर में गई ना तो राइटर को पता था कि वो क्या लेने गई थी। अब क्या लेने गई थी? My father had died when I was young and I was certain that she was not going to let the pictures and the letters go up in flames. वो कहते हैं कि मेरे फादर की डेथ उसी टाइम हो गई थी जब मैं एक छोटा सा बच्चा था और मैं पूरी तरह से श्योर था कि वो उनकी पिक्चर्स और लेटर्स को जो है जलने नहीं दे सकती है। They were the only thing that she had to remember him by. Still I screamed her, mom no. ये ही वो अकेली चीज़ थी जिन्हें देखकर जो है वो उन्हें याद करते थे। मीन्स राइटर के फादर की डेथ जो है बहुत जल्दी हो गई थी। अब राइटर की मदर के पास सिर्फ उनके पिक्चर्स और लेटर्स थे और उन्हीं पिक्चर्स और लेटर्स को देखकर वो उनके फादर को याद करती थी, तो उन्हें वो जलने नहीं दे सकती थी, इसीलिए वो जो है दोबारा से घर के अंदर भागी। स्टिल फिर भी जो है राइटर चिल्लाते हैं कि नहीं मॉम, घर के अंदर नहीं जाना है। I was about to run after her when I felt large hand hold me back. मैं जो है उनके पीछे भागने ही वाला था, तभी मैंने फील किया कि एक बड़ा सा हाथ ने जो है मुझे पीछे से रोक लिया है। It was a fireman, वो एक फायरमैन था। I had not even noticed that the street had already filled with the fire trucks. और इवन वो अपनी मदर की तरफ देख रहे थे और इन सब चीज़ घर अपने घर को जलता हुआ देख रहे थे, तो इस उसमें जो है उन्होंने ये भी नोटिस नहीं किया कि पूरी की पूरी जो गली है वो फायर ट्रक से भर गई थी। I was trying to free myself from his grasp, yelling, you don't understand, my mother is there, my mother is in there. मैंने जो है उनके ग्रेस्प मतलब पकड़ से जो है छुड़ अपने आप को छुड़वाने की कोशिश की और चिल्लाया कि तुम नहीं समझ सकते हो, मेरी मदर अंदर है। He hold me, he hold on to me while other fire fighters ran into the house. उसने जो है मुझे इसी तरीके से पकड़े रखा और इस कंपैरेटिवली दूसरे जो फायर फाइटर्स थे वो घर की तरफ, घर में अंदर की तरफ भागे। He knew that I was acting very logically and that if he were to let go I would run. He was right. उसको पता था कि मैं जो है बिल्कुल लॉजिक काम कर रहा हूँ। मीन्स अगर किसी की मदर अंदर है तो ये ऑब्वियस है हम अपनी मदर को इस तरीके से इस सिचुएशन में नहीं देख सकते। तो इसी तरीके से फायरमैन को भी पता था कि जो राइटर कह रहा है, कर रहा है, जो एक्टिंग कर मतलब जाने की अंदर, घर के अंदर जाने की कोशिश कर रहा है, वो बिल्कुल सही है, लेकिन अगर वो मुझे छोड़ देता तो मैं घर के अंदर चला जाता और ये बिल्कुल सही नहीं था। तो इस वो सही था कि उसने मुझे पकड़े रखा। It's all right, they will get her back, he said. उसने कहा कि कोई बात नहीं, वो उसको वापस ले आएंगे। He wrapped a blanket around me and set me down in the car. और उसने जो है मेरे चारों तरफ ब्लैंकेट लपेटा और मुझे जो है हमारी कार के अंदर बैठा दिया। Soon after that a fireman emerged from our house.
With my mom in tow. और थोड़ी देर बाद ही एक फायरमैन जो है हमारे घर से मेरी मदर को जो है पुल, टो का मीनिंग होता पुल, पुल करते हुए वापस लेकर आया। He quickly took her over to the trunk and put an oxygen mask on her. वो जल्दी से जो है उसको ट्रक के पास लेकर गया और उनको ऑक्सीजन मास्क लगाया। I ran over and hugged her. All those times I ever argued with her and hated her vanish at the thought of losing her. और फिर जो है राइटर एकदम से उस ट्रक की तरफ भागे हुए गए और अपनी मदर को हग किया। ऑल दोज टाइम्स, अब तक के लिए, राइटर आगे क्या कह रहे हैं, ध्यान से इस लाइन को, सेंटेंस को समझना है कि अब तक जितने भी आर्ग्यू मैंने जो है उनके साथ किए, जितनी भी मैंने उनसे नफरत की, वो सारी जो है गायब हो गई थी इस थॉट से, इस डर से कि कहीं मैं उन्हें खो ना दूं। देखिए यहाँ पर राइटर क्यों कहता है all the argued and hated, क्या हम अपनी मदर से हेट कर सकते हैं? नहीं, हम अपनी मदर से आर्ग्यू करते हैं, some time it is. Teenagers ज़्यादा ये करते हैं। टीन एज में जब बच्चा होता है तो उसको ये लगता है कि हाँ मैं सही हूँ, जो पेरेंट्स कह रहे हैं वो गलत है, उन्हें यही फील होता है। बट पेरेंट्स जो भी बातें कहते हैं वो अपने बच्चों के लिए ही कहते हैं और समटाइम्स वो जो है उन्हें हेट भी फील करते हैं कि भाई पेरेंट्स इतने ज़्यादा बैरियर्स बच्चों के ऊपर लगा रहे हैं, कुछ काम नहीं करने दे रहे हैं, उनकी पसंद का कुछ नहीं करने दे रहे हैं। तो राइटर भी वही कह रहा है कि आज तक जो मैंने उनके साथ आर्ग्यू किए और जो मैं उनसे हेट कर रहा था ना, ये सारी चीज़ें गायब हो गई थी जब मुझे ये लगा कि मैं उनको खो दूंगा, कहीं वो घर में आग में जल ना जाए, तो ये सारी चीज़ें वेनिश हो गई थी। और जैसे ही उनकी मदर घर से बाहर आई, एकदम से उन्होंने उसे हग किया। She is going to be okay, said the fireman. She just inhaled a little smoke and then he ran back to the fight the fire. My mother and I sat there dazed. तो फायरमैन कहता है कि वो जल्दी ही ठीक हो जाएंगी, जरा सा उन्होंने थोड़ा सा स्मोक जो है अपने अंदर ले लिया है। ओके, देन उसके बाद वो उसने हमें वहीं पर छोड़ा और वो जो है फायर को बुझाने के लिए, फायर से फाइट करने के लिए चला गया। और मैं और मेरी मदर जो है वहीं पर dazed, dazed mean unable to think और रिएक्ट कि व्हाट इज़ गोइंग ऑन, जो चीज़ें हो रही हैं उसके बारे में क्या सोचें, कैसे रिएक्ट करें, ये समझ ही ना पाना। तो ऐसी ही सिचुएशन राइटर और उसकी मदर की भी थी, वो नहीं समझ पा रहे थे कि क्या वो लोग करें क्योंकि उनका घर जल रहा था। तो वो दोनों जो है वहीं पर बैठे रहे। I remember watching my house burn down and thinking that there was nothing I could do about it. Writer क्या कहता है कि मैंने अपने घर को जो है जल कर नीचे गिरते हुए देखा और मुझे ये याद है और मैं सोचता हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं था जो मैं यहाँ पे कर सकता था। मीन्स कुछ नहीं कर सकता था राइटर, ना तो आग को बुझा सकता था, ना ही अंदर से कुछ चीज़ें ला सकता था। सो वो सिर्फ और सिर्फ बैठ कर देख रहा था। Five hours later, the fire was finally out. Our house was almost completely burned down, but then it struck me I hadn't seen my cat. और पाँच घंटे बाद जो फायर थी वो फाइनली जो है बुझ चुकी थी, उनका घर ऑलमोस्ट कंप्लीटली जल चुका था। और तभी जो है राइटर को एक बात याद आती है कि उसने जो है अपनी कैट को कहीं नहीं देखा। वेयर वाज माई कैट, मेरी कैट कहाँ थी? Much me horror I realise that She was nowhere to be found. और इस चीज़ ने मुझे और भी डरा दिया जब मैंने रियलाइज़ किया कि मैंने उसको कहीं पर देखा ही नहीं। मीन्स ना तो घर के अंदर ना वो घर से बाहर आती हुई दिखाई दी, वो आखिर गई कहाँ। Then all at once it hit me. So उसकी कैट भी उसको बहुत ज़्यादा प्यारी थी, उसका घर भी उसको बहुत ज़्यादा प्यारा था जो कि जल रहा था। सो ये सारी चीज़ें उसको याद आ रही थी। क्या क्या? नया स्कूल जहाँ वो एडजस्ट नहीं हो पा रहा था, घर की फायर, कैट, ये सारी चीज़ें जो है याद आ रही थी और उसे परेशान कर रही थी। Then writer what said, I broke down in tears and cried and cried, I was suffering loss big time. मैं जो है बहुत ज़ोर ज़ोर से रोया और बहुत ज़्यादा टीयर्स उसको आए और इस टाइम पर वो जो है बहुत ज़्यादा लॉस फील कर रहे थे, हर एक चीज़ का लॉस। पहले सबसे पहला लॉस उसने फील किया क्या? अपने पुराने स्कूल को छोड़ना। दूसरा उसका लॉस था अपने घर का जलते हुए देखना। तीसरा उसका लॉस था उसकी कैट जो कि उसको बहुत ज़्यादा लव करती थी और वो भी अपनी कैट को लव करता था, वो भी उससे चली गई थी। तो ये सारी चीज़ें जो है राइटर को बार बार याद आ रही थी और उनको याद करके वो ज़ोर ज़ोर से रो रहा था। The fireman wouldn't let us go back into the house that night. Fireman ने जो है उस रात हमें जो है घर के अंदर नहीं जाने दिया। I was still too, it was still too dangerous. Dead or alive, I couldn't imagine living without knowing what about my cat. ये जो है अभी भी डेंजरस था। हालांकि पाँच घंटे बाद आग बुझ गई थी, लेकिन घर के अंदर जाना अभी भी डेंजरस था क्योंकि जो लकड़ियाँ, जो मेटल था वो अभी भी गर्म था, तो घर के अंदर जाना डेंजरस था। बट राइटर जो है अपने कैट के बारे में जानना चाहते थे। वो जानना चाहते थे चाहे मेरी कैट डेड है या अलाइव है, मुझे अपने कैट के बारे में जानना है। Regardless I had to go, लेकिन वो नहीं जान पाए क्योंकि फायरमैन ने उन्हें जो है घर के अंदर नहीं जाने दिया और फिर एनीवे उन्हें वहाँ से जाना ही पड़ा। We piled into the car with just the clothes on our back and a few of the firemen blankets made and made our way to my grandparents' house to spend that night. हमें जो है अपनी कार में बैठा दिया गया। हमारे पास क्या था? सिर्फ वो कपड़े जो कि हमने पहने हुए थे या फिर जो कुछ फायरमैन्स के ब्लैंकेट्स हमें उठाए गए थे वो हमारे ऊपर था। और फिर हम लोग जो है अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर चले गए थे उस रात को स्पेंड करने के लिए। मीन्स और तो कोई प्लेस उनके पास था ही नहीं, तो वो अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर चले गए। Then next day Monday I went to school. और नेक्स्ट डे, क्योंकि वो संडे का दिन था, तो राइटर कहते हैं नेक्स्ट डे मंडे जो है मैं स्कूल गया। When the fire broke out, I was still wearing the dress I had worn to church that morning, but I had no shoes. और जब मेरे घर में आग लगी तो मैंने जो है वही कपड़े पहने हुए थे और उस सुबह जो है मुझे चर्च जाना था, तभी भी मैंने जो है वही कपड़े पहने हुए थे, बट मेरे पास मेरे शूज़ नहीं थे। I had kicked them off when I was doing my homework. जब राइटर जो है डाइनिंग रूम के टेबल पर बैठा हुआ अपना होमवर्क कर रहा था तो उसने जो है उनको उतार कर फेंक दिया था। They become yet another casualty of the fire, और वो भी जो है फायर की भेंट चढ़ चुके थे। So I had to borrow some tennis shoes from my aunt. Why couldn't I just stay home from school? So writer को जो है अपनी आंट से टेनिस शूज़ जो है बोरो करने पड़े। नॉर्मल शूज़ जो थे, स्कूल के शूज़ जो थे, वो तो उनके पास, उसके पास थे ही नहीं, वो आग में जल गए थे। तो उसने जो है अपनी आंट से टेनिस शूज़ बोरो किए। तो राइटर क्या कहता है कि why couldn't I just stay home from school, मैं जो है आज घर क्यों नहीं रुक सकता स्कूल जाने की बजाय। मीन्स वो स्कूल नहीं जाना चाहता था इस हालत में। ना तो उसके पास स्कूल यूनिफॉर्म थी, ना ही उसके पास स्कूल शूज़ थे, उसका बैग पैक भी जल गया था, उसके पास नोटबुक बुक कुछ भी नहीं था, वो स्कूल नहीं जाना चाहता था। बट राइटर क्या कह-, कहते हैं, my mother wouldn't hear of it but I was totally embarrassed by everything. मेरी मदर जो है इस बारे में कुछ नहीं सुनना चाहती थी। मीन्स जब राइटर ने अपनी मदर को कहा कि मुझे स्कूल नहीं जाना इस हालत में, तो उसकी मदर ने कुछ नहीं सुना और कहा कि नहीं तुम्हें स्कूल जाना ही होगा। और इन सब चीज़ों के लिए राइटर कैसा फील कर रहे थे, एम्बेरस्ड फील कर रहे थे। The clothes I was wearing looked weird, I had no books और homework and my backpack was gone, I had my life in that backpack. Writer क्या कहते हैं कि मेरे जो कपड़े मैंने पहन रखे थे वो बड़े अजीब लग रहे थे स्कूल में। देखिए स्कूल में तो हम सभी स्कूल यूनिफॉर्म डाल के ही जाते हैं, तो स्कूल यूनिफॉर्म नहीं होगी तो वो अजीब लगेगी ही। तो राइटर कहते हैं कि जो कपड़े मैंने पहने हुए थे वो बहुत अजीब लग रहे थे, ना मेरे पास बुक थी, ना नोटबुक्स थी, ना होमवर्क था, और मेरा बैग पैक भी जल गया था और उस बैग पैक के साथ मेरी लाइफ भी जल गई थी। ऐसा जो है राइटर फील कर रहे थे, बट ऐसा था नहीं, बट राइटर जो है कहीं ना कहीं फील कर रहे थे कि इस बैग पैक के साथ मेरी लाइफ भी चली गई है। The more I try to fit in the worse it got. तो वो क्या कहते हैं कि जितना भी मैं एडजस्ट करने की कोशिश करता हूँ, चीज़ें उतनी ही बुरी होती चली जाती हैं। पहले वो स्कूल में एडजस्ट करने की कोशिश कर रहे थे, फिर उसका घर का जल जाना, उसके कैट का गुम हो जाना, तो चीज़ें जो है उसके लिए वर्स हो रही थी। तो राइटर इस चीज़ों को देखकर, इस एनवायरनमेंट को देखकर क्या सोचते हैं कि was I destined to be an outcast and geek, outcast and geek all my life. क्या जो है मेरा फ्यूचर यही है? डेस्टिन का मतलब अ पर्सन्स फ्यूचर। क्या मेरा फ्यूचर यही है कि मैं अपनी पूरी लाइफ जो है इसी तरीके से आउटकास्ट मीन्स रिजेक्ट या फिर गीक परेशान रहूँगा, लोग ऐसे ही रिजेक्ट करते रहेंगे और मैं ऐसे ही परेशान रहूँगा। This that's what it felt like. मुझे तो ऐसा ही फील हो रहा है। I didn't want to grow up, change और to have handle life if it was going to be this way. तो राइटर क्या कहते हैं कि अगर लाइफ इसी तरीके से चलनी है तो ना तो मैं बड़ा होना चाहता हूँ, ना ही मैं कुछ चेंज करना चाहता हूँ और ना ही मैं अपनी लाइफ को हैंडल करना चाहता हूँ। I just wanted to curl up and die. मैं तो सिर्फ जो है मर जाना चाहता हूँ। मीन्स देखिए राइटर जो है किस तरीके से परेशान हो गए थे। हालांकि हम सब परेशान हो जाते हैं टीनेज में, चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, लेकिन राइटर तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे कि वो किसी भी सिचुएशन में जीना ही नहीं चाहते थे। वो क्या कहते हैं कि मैं तो मर जाना चाहता हूँ, ऐसी सिचुएशन में मैं जीना नहीं चाहता हूँ। Then I walked around school like a zombie. वो जो है उस दिन जो एक ज़ॉम्बी की तरह जो है अपने स्कूल में फिरते रहे, क्योंकि उनके पास ना तो किताबें थी, ना बैग था, ना ही उन्होंने स्कूल यूनिफॉर्म डाल रखी थी। Everything felt surreal and I wasn't sure what was going to happen. हर एक चीज़ जो है सुरियल, सुरियल का मीनिंग होता है अनरियल, कुछ भी रियल नहीं दिख रहा था, कुछ भी असली नहीं लग रहा था, सब कुछ फॉल्स लग रहा था और मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर हो क्या रहा है, ये सारी चीज़ें मेरे साथ ही क्यों हो रही हैं।
All the security I had known, वो सारी चीज़ें जो मेरे लिए सिक्योरिटी थी और मैं जिनको जानता था, जैसे कि from my old school, my friend, my house, my cat had all been ripped away. मेरा पुराना स्कूल, मेरे फ्रेंड, मेरा घर, मेरी कैट, वो सारी चीज़ें जो हैं मुझसे छीन ली गई थी और मैं उनके लिए तड़प तड़प रहा था। सो राइटर यही कह रहे हैं कि भाई वे सारी चीज़ें मेरे पास हैं ही नहीं, तो मैं जीना भी नहीं चाहता हूँ। सो, इस वीडियो में हम यहीं तक करेंगे। Next part of the chapter will continue in the next video. Till then bye bye, keep learning.